अभी फिलाल में शूट कर रही हूँ अयुद्या में फिल्म का नाम है डार्लिंग हर इंसान या हर कलाकार जो वो कर रहा होता है उसे हर एक दिन कुछ न कुछ बहतर और कुछ नया करने की कोशिश में लगा रहता है यही प्रयास मेरे करव से भी है और अभी फिलाल में शूट कर रही हूँ अयुद्या में फिल्म का नाम है डार्लिंग और इस फिल्म में राहूल है अप्टर जो मेरे ऑपोसिट है फिल्म के निर्माता है प्रदीप कुमार शर्मा जी और फिल्म के निर्देशत है रजनीश मिश्रा जी और यह हमारी पहली फिल्म है बतौर डिरेक्टर सर पहली बार मेरे साथ फिल्म कर रहे हैं और मैं उनके साथ पहली बार कर रहे हूँ पहली बार मौका मिला हमें साथ में काम करने का बट इस फिल्म का करने का रीजन सबसे बड़ा ये है प्रदीप कुमार शर्माजी ये सर बहुत ही बहतरीन है as a producer, as a human being इनके साथ मैं ये दूसरी फिल्म कर रही हूं और बहुत ही अलग एक्सपिरेंस रहता इनके साथ काम करने का तो I think ये फिल्म करने का मोटिव या रीजन सिर्फ सर है और उसके अलावा रजनीश सर है क्योंकि हमें पहली बार काम करने का मौका मिल रहा था बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छी तरीके से शूट कर रहे रजनीश सर है तो अविसली उनके टेक्नीक्स बहुत अलग है बहुत सारे शॉट्स बहुत प्यारे खुबसूरत उनके और भी कई फिल्मों में देखे गए हैं और बहुत ही सजा सजा के उन शॉट लेता है ये अलग है और उसके अलावा पूरी यूनिक बहुत ही खुशाल तरीके से काम कर रहे हैं एक दूसरे के साथ मिलके राहुल बहुत कुछ सीवने की चाह रखे हैं जो हर शॉट से पहले नो डिसकॉशन करते हैं कि आप किस तरीके से इस शॉट को और बहुतर बना सकते हैं तो करीबन बहुत अच्छे से काम हो रहा है मजा आ रहा है काम करके तो जितने वी दर्शकर्ण देख रहे हैं उनको मेरा प्रणाम और रही बात हिंदी फिल्म या हिंदी गानों के लिए हर इंसान या हर कलाकार जो वो कर रहा होता है उससे हर एक दिन कुछ न कुछ बहतर और कुछ नया करने की कोशिश में लगा रहता है यही प्रयास मेरे तरव से भी है और हिंदी तो मैं बहुत टाइम से कुछ ना कुछ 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 करती ही रहती हूं ऐसा नहीं है कि मेरा उद्देश्च है कि मैं एकदम से खुछ पुरी छोड़ के इंदी पे चली जाओं बट हाँ बहतर करनी की कोशिश है और इसलिए भी कुछ ना कुछ नया कर रही हूं और दर्शकों का भरभूत प्यार मिल रहा है तो I am hoping for the best अगर इश्वन ने चाहा या दर्शक का प्यार रहा तो यह पुपलिक है कुछ भी बना सकती है किसी को भी कुछ भी बना सकती है I hope so कि ऐसा हो जाए